आज कल डालगोना कॉफी और इसा बहुत ट्रेंड कर रहा है पर करेंटली इस सिचुएशन में हमें हेल्दी रहने की और इम्मुनिटी को स्ट्रॉंग करने की काफी जरूरत है मोधी जी ने कहा है जान है तो जाहान है तो आज हम देखेंगे की magical काढ़ा कैसे बनाना है अगर आपके गले में खराश है आपको सर्दी खासी है या फिर आप टोटली फाइन हो फिर भी आप इसे daily basis पर कंजूम कर सकते हो सबसे पहले हम one and a half कप पानी लेंगे उसे अच्छे से बॉइल कर लेंगे फिर इसमें हम डालेंगे बारी कटे हुए लेमन ग्रास के पते next हम इसमें डालेंगे अजवाइन के species से बिलॉण करने वाले प्लांट के पते इसको हमें अच्छे से धोकर काटकर डालना है इसे जनरली भजिया बनाया जाता है अगर आपके पास यह नहीं हो तो आप इसमें अजवाइन के seeds भी डाल सकते हो अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से तुलसी के पत्ते इन सारे हर्प्स को कट कर कर ही डालिए इसके वज़े से इसका सारा एक्स्टाक्ट अथे से निकल के आता है दो लॉंग और दो तीन काली मिर्च का पाउडर एक छोटा रफली चॉप प्यास डालेंगे हम नेक्स्ट आम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अद्रक एक चुटकी भर अजवाइन बस अब हमें इसे 2-4 मिनिट के लिए उबालना है बच्पन में मुझे जबी भी सर्दी खासी हुआ करती थी तबी मुझे दादी ये बना कर जबरदस्ती पिलाया करती थी लेकिन पीने के कुछी पलो बाद मुझे काफी आराम महसूस होता था बिलकुल रेडी है हमारा मैजिकल काढ़ा आप चाहू तो इसमें हनी डाल कर पी सकते हो हमें इसे अच्छे से सीव कर लेना है और जब ये वाम रहता है तब ही हमें इसे कंजूम करना है ये रेसिपी में ने जिन लोगों के साथ भी शेर की है उनको काफी राहत मिली है तो ये ट्राइड, टेस्टेड और ट्रस्टेड रेसिपी है इसे जरूर ट्राइ कीजिए इसके कोई भी साइड एफेक्स नहीं है इसे आप डेली बेसिस पर कंजूम कीजिए फिट रहिए, स्टे होम, स्टे सिफ इसे जरूर ट्राइ कीजिए आपका कमेंट सेक्षन में फिटबाक दीजिए अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेर और सबस्क्राइब करना ना गुले नोटिफिकेशन बेल आइकन को हिट करे